नमस्कार, मैं पंकज आप सभी का स्वागत करता हूं। चलिए इस वीडियो में आपको बताते हैं किस प्रकार से आप पैन में अपना आधार को लिंक कर सकते हैं। तो उसका भी एक हज़ार फी लग रहा है। तो चलिए आपको कंप्लीट प्रोसेस बताते हैं। तो लिंक करने के लिए पैन में अपना आधार को लिंक करने के लिए कोई भी एक इंटरनेट ब्राउज़र को आपको ओपन कर लेना है। इसमें आपको गूगल को इस प्रकार से ओपन कर लेना है। इसमें आपको टाइप करना है इनकम टैक्स। इस प्रकार से जो है इनकम टैक्स आप यदि सिर्फ टाइप करते हैं तो इसमें भी एक जो है इनकम टैक्स देखिए ये वेबसाइट आ जाएगा। देख सकते हैं ये वेबसाइट ही आपको ओपन करना है W W dot income tax dot G O V dot in. तो इसका लिंक हम आपको दे देंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो वहाँ से भी आप जा सकते हैं। इसी वेबसाइट में आपको जाना है, देख सकते हैं income tax dot G O V dot in. इस वेबसाइट को आपको ओपन कर लेना है। कोई भी इंटरनेट ब्राउज़र से आप ये कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपका लिंक हो जाएगा। तो देख सकते हैं इस प्रकार का इंटरफेस आपको मिल जाता है। तो होम में आपको आ जाना है, देख सकते हैं इनकम टैक्स का जो ऑफिशियल वेबसाइट है इसको आपको ओपन कर लेना है और होम में आ जाना है। होम में जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं e verify return link Aadhaar status है। यहाँ से आप आधार का स्टेटस को चेक कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं लिंक आधार का यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है, देख सकते हैं। तो इसी लिंक में आपको क्लिक करना है, लिंक आधार में आपको क्लिक करना है। इसमें जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपको जो है यह पेज में ले जाएगा, जहाँ से आप अपना जो है पैन में आधार को लिंक कर सकते हैं। पेज जो है आपका ओपन हो जाएगा इस प्रकार से। देखिए यहाँ पर जो है इस प्रकार से ओपन हो चुका है। यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन है तो इसको आप पढ़ सकते हैं। इससे हम आपको कंप्लीट प्रोसेस बताते हैं। इसको आप नहीं भी पढ़ते हैं तो आप यहाँ से जो है अपना पैन में आधार को लिंक कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए पैन नंबर और आधार नंबर ये दोनों को यहाँ पर आपको इंटर कर देना है। देख सकते हैं यहाँ पर दोनों आपको यहाँ पर मांगा जा रहा है, दोनों पैन नंबर और आधार नंबर। पैन नंबर और आधार नंबर इंटर करने के बाद यहाँ वैलिडेट का ऑप्शन देखिए नीचे में आपको मिल जाता है। तो यहाँ से आपको वैलिडेट में आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए पेमेंट डिटेल्स not found, अगर यदि आप पेमेंट किए हुए रहते हैं तो यहाँ पर पेमेंट आपको दिख जाता है। अगर यदि आप जो है चालान जमा कर दिए हैं तो यहाँ पर जो है आपको पेमेंट का डिटेल्स शो होने लगेगा। तो यहाँ पर जैसे अभी हम पेमेंट नहीं किए हुए तो यहाँ पर नहीं शो कर रहा है। उसके बाद यहाँ पर नीचे हम देखें continue to pay through e pay tax, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है और जो फी है उसको आपको यहाँ पर पे कर देना है। देख सकते हैं इस प्रकार से यहाँ पर आप फिर से देखिए पैन नंबर आपको डालने के लिए बोला जा बोला जा रहा है। तो यहाँ पर दो बार आपको पैन नंबर डालना है, एक बार यहाँ पर डालना है शुरू में देख सकते हैं। उसके बाद फिर से यहाँ पर आपको कन्फर्म पैन यानी कि दो बार यहाँ पर डाल देना है आपको। उसके बाद यहाँ पर देखिए जो आपको मोबाइल नंबर है, मोबाइल नंबर यहाँ पर आपको इंटर कर देना है। जो आपका मोबाइल नंबर है, मोबाइल नंबर आपको सही सही डालना है, उसमें आपका ओ टी पी जाएगा। मोबाइल नंबर इंटर करने के बाद नीचे में देखिए कंटिन्यू का फिर आपको ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है, कंटिन्यू में क्लिक करना है। तो जो आप नंबर देते हैं उसमें जो है आपको ओ टी पी जाएगा, तो ओ टी पी को यहाँ पर आपको फिल कर देना है। ओ टी पी इंटर करने के बाद यहाँ पर फिर से आपको कंटिन्यू में यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। नीचे में कंटिन्यू का ऑप्शन मिल जाता है, देख सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे ही क्लिक करते हैं देख सकते हैं you have successfully verified through mobile O T P. तो यहाँ पर जो है आपका जो है सक्सेसफुली इसी प्रकार से आपका जो है वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर फिर कंटिन्यू का ऑप्शन है, आपका नेम भी यहाँ पर आ जाएगा, देख सकते हैं। तो नेम का जो है फर्स्ट लेटर और जो है जो लास्ट लेटर है, ये देखो दोनों देखिए टाइटल और जो आपका नेम है दोनों का दिखेगा। तो ये आपको चेक कर लेना है एक बार। उसके बाद फिर यहाँ कंटिन्यू में आपको क्लिक कर देना है, देख सकते हैं इस प्रकार से।
तो अब यहाँ पर देखिए ई पे टैक्स में आपको ले आएगा, देख सकते हैं यहाँ पर पैन नंबर आपका है शुरू में, देख सकते हैं। उसके बाद जो है यहाँ पर देखिए बहुत सारा फॉर्म है, तो इसमें आपको कन्फ्यूजन नहीं होना है, शुरू वाला फॉर्म में ही आपको आ जाना है। Income tax, advance tax hundred, self assessment tax three hundred देख सकते हैं। यानी कि शुरू वाला ही ऑप्शन में यहाँ पर देखिए प्रोसीड का ऑप्शन आपको मिलता है, तो इसमें आपको क्लिक कर देना है। इसमें जैसे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखिए असेसमेंट ईयर सेलेक्ट करने के लिए बोल रहा है, तो यहाँ पर जो है करंट असेसमेंट ईयर आपको सेलेक्ट कर लेना है। अभी करंट असेसमेंट ईयर जो है चल रहा है तेईस चौबीस चल रहा है, तो यहाँ पर तेईस चौबीस को आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए type of payment minor head, तो यहाँ पर जो है हेड जो है आपको यहाँ पर करना है अदर रिसिप्ट 500 में यहाँ पर आपको इसको सेलेक्ट कर लेना है। ये स्पेशल जो है पैन लिंक के लिए ही इसको बनाया गया है, इस रिसिप्ट को देख सकते हैं। अदर रिसिप्ट 500 यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद नीचे में देखिए यहाँ पर फी फोर, यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर सब टाइप ऑफ पेमेंट, तो यहाँ पर आपको इसको टिक कर देना है, देख सकते हैं fee for delay in linking PAN with Aadhaar, इस ऑप्शन में यहाँ पर आपको टिक कर देना है, देख सकते हैं इसी ऑप्शन में आपको टिक करना है। उसके बाद यहाँ पर कंटिन्यू का ऑप्शन आ जाता है, तो यहाँ फिर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर देख सकते हैं पेमेंट का जो है डिटेल्स यहाँ पर आपको मिल जाता है, देख सकते हैं टैक्स है, सरचार्ज है, सेस है, इंटरेस्ट है, पेनल्टी है, ये सारा इन्फॉर्मेशन मेरा है। लेकिन यहाँ पर आपको कुछ नहीं लगेगा, सिर्फ जो फी है लिंक का जो है आपका पैन से आधार का जो लिंक होगा उसका जो फी है यहाँ पर एक हज़ार है, देख सकते हैं। तो यहाँ पर फिर से कंटिन्यू में आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर जैसे क्लिक करते हैं तो देख सकते हैं अब जो है पेमेंट का यहाँ पर पेज में आपको ले आएगा, देख सकते हैं। तो यहाँ जो है पेमेंट का बहुत सारा ऑप्शन है, देख सकते हैं। यहाँ पर जो है नेट बैंकिंग से कर सकते हैं, डेबिट कार्ड है, उसके बाद जो है पे एट बैंक काउंटर जो है काउंटर से भी आप पे कर सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पर पेमेंट का जो बहुत सारा ऑप्शन मिल जाता है R T G S N F T के द्वारा। उसके बाद यहाँ पर देखिए पेमेंट गेटवे मिल जाता है, तो पेमेंट गेटवे में आपको बहुत सारा ऑप्शन यहाँ पर आपको पेमेंट का मिल जाएगा। तो यही ऑप्शन जो है आपके लिए बेस्ट रहेगा, देख सकते हैं यहाँ पर जो है। और अगर यदि आपका इंटरनेट बैंकिंग है तो यहाँ से भी आप कर सकते हैं, डेबिट कार्ड से भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो है पेमेंट गेटवे में आपको आ जाना है, इससे आपको पेमेंट करने में ईजी होगा। उसके बाद जिससे आप पेमेंट करना चाह रहे हैं यहाँ पर कर सकते हैं। जैसे कि अभी हम H D F C bank से करना चाह रहे हैं तो यहाँ पर जो H D F C bank को हम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर कंटिन्यू का ऑप्शन आ रहा है, देख सकते हैं। तो यहाँ पर जो है कंटिन्यू में आपको फिर से क्लिक कर देना है। तो अब यहाँ पर देखिए जो है पेमेंट का पूरा डिटेल्स जो है आपको मिल जाएगा, किस चलान से आपका पेमेंट हो रहा है वो सारा यहाँ पर देखिए, ये जो है मेजर हेड, ये सारा चीज़ यहाँ पर देखिए इन्फॉर्मेशन मिल जाता है आपको, देख सकते हैं पेमेंट गेटवे ये सारा इन्फॉर्मेशन मिल जाता है। अब यहाँ पर नीचे में देख सकते हैं आपको पे नाउ का ऑप्शन मिल जाता है, तो यहाँ पर पे नाउ में यहाँ पर आपको फिर से क्लिक कर देना है। देख सकते हैं यहाँ पर कुछ टर्म एंड कंडीशन है, तो इसको आपको फॉलो करना होगा, सेलेक्ट करना होगा, एग्री करना होगा। देख सकते हैं I agree to the term and conditions, तो यहाँ पर आपको टिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए सबमिट टू बैंक, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है।
सबमिट टू बैंक में आपको क्लिक कर देना है, देख सकते हैं। तो उसके बाद जो है आपका पेमेंट का यहाँ पर देखिए जो पेज है इसमें ले जाएगा, देख सकते हैं। यहाँ पर जो है अब देखिए आपको यूपीआई और cards, debit card, credit card दोनों का यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है। तभी जो है हम यहाँ यूपीआई से पेमेंट करेंगे तो हम यहाँ पर यूपीआई वाला ऑप्शन में यहाँ पर क्लिक कर देते हैं। अब यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारा ऑप्शन है, देख सकते हैं, जिससे आपको यहाँ पर सुविधा होता है उससे आप कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं जितना भी यूपीआई है वो सारा का यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है। तो जिस यूपीआई से आप करना चाहते हैं, गूगल पे, फ़ोन पे, भीम, पेटीएम, जिससे भी आपको यहाँ पर पेमेंट करने का इच्छा है यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर यूपीआई आईडी भी दिया हुआ है तो इससे भी आप पेमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो है हम पेमेंट करेंगे यूपीआई आईडी से, यहाँ पर हम पेमेंट करेंगे तो इस ऑप्शन में हम यहाँ पर क्लिक कर लेते हैं। उसके बाद जो मेरा यूपीआई आईडी है उसको हम यहाँ पर इंटर कर देते हैं इस प्रकार से। उसके बाद नीचे हम देख सकते हैं यहाँ पर वेरीफाई का ऑप्शन है, तो वेरीफाई में आपको क्लिक कर देना है। तो देख सकते हैं आपका जो है नेम आ जाएगा, यहाँ पर देख सकते हैं नेम और वेरीफाई का यहाँ पर देखिए आपको ग्रीन टिक लग जाता है। उसके बाद यहाँ पर देखिए प्रोसीड का ऑप्शन आ जाता है, तो प्रोसीड पे आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। उसके बाद जो तो अभी हम यहाँ पर देख सकते हैं क्रेड का यूपीआई से हम यहाँ पर पेमेंट कर रहे हैं। तो जो है अभी अब मेरा जो है क्रेड ऐप में मेरा यहाँ पर जो एक रिक्वेस्ट आएगा उसको हम यहाँ पर पेमेंट कर देंगे। तो बताते हैं आपको किस प्रकार से यहाँ पर पेमेंट करना है। तभी हम यहाँ पर क्रेड ऐप को ओपन कर लेते हैं। उसके बाद देखिए क्रेड ऐप को जैसे ही आप ओपन करते हैं तो इस प्रकार का ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पर देखिए आपको थ्री लाइन मेन्यू मिलता है, यहाँ पर आपको टैप कर देना है। उसके बाद ट्रांजेक्शन हिस्ट्री है, देख सकते हैं। उसके बाद यूपीआई सेटिंग है, तो आपको यहाँ पर यूपीआई सेटिंग में आपको आ जाना है। यूपीआई सेटिंग में आने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं अप्रूव्ड कलेक्ट, तो यहाँ पर आपको आ जाना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए आपको पेमेंट का ऑप्शन मिल जाता है, तो यहाँ पर जो है आपको अप्रूव में यहाँ पर आपको टैप कर देना है। और जो आपका यूपीआई पिन है जो आप सेट किए हुए हैं, यहाँ पर आपको यूपीआई पिन आपको डाल देना है, तो आपका जो है यहाँ से पेमेंट हो जाएगा। देख सकते हैं इस प्रकार से सक्सेसफुली यहाँ पर आपका पेमेंट हो जाएगा। तो अब देख सकते हैं यहाँ पर जो पेमेंट है मेरा यहाँ पर पेमेंट हो चुका है, देख सकते हैं। यहाँ पर थोड़ा सा आपको वेट करना है, अगर यदि तुरंत आपका यहाँ पर नहीं दिखता है प्रोसेस तो यहाँ पर थोड़ा सा आपको वेट करना है। तो देख सकते हैं अभी जो है यहाँ पर लोडिंग में है। तो यहाँ पर देख सकते हैं चालान पेमेंट is successful, यहाँ पर देख सकते हैं ये जो है पेमेंट सक्सेसफुल हो चुका है। अब यहाँ से आपको डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाता है, तो यहाँ से इस चालान को आपको डाउनलोड कर लेना है। देख सकते हैं इस प्रकार से देख सकते हैं यहाँ पर जो है सारा डिटेल्स जो है आपका यहाँ पर आ जाएगा, देख सकते हैं। तो इसको जो है आप प्रिंट कर सकते हैं या फिर इसको पीडीएफ में इसको आपको सेव कर लेना है इस प्रकार से। देख सकते हैं यहाँ पर जो है आपको इसको सेव कर लेना है, देख सकते हैं इस प्रकार से आपको सेव कर लेना है, सारा डिटेल्स जो है आपका मिल जाएगा। तो चालान जो है इसको आपको रख लेना है, इसी चालान से जो है आपका जो रेफरेंस होता है यही चालान होता है, तो इस चालान को आपको रख लेना है, इसी से आपका जो है लिंक होगा। तो अब आपको क्या करना है, फिर से आपको जो इनकम टैक्स का वेबसाइट है इसमें आपको आ जाना है। अगर यदि तुरंत आपका शो नहीं करता है थोड़ा आपको वेट करना है, फिर से आपको जो है इनकम टैक्स का जो वेबसाइट है इसको आपको ओपन कर लेना है इस प्रकार से।
ओपन करने के बाद जो फिर से जो लिंक का जो प्रोसेस है उसको आपको फॉलो करना है। यहाँ पर देख सकते हैं इनकम टैक्स का वेबसाइट में आपको आ जाना है। इस वेबसाइट को आपको फिर से ओपन कर लेना है, income tax dot G O V dot in. उसके बाद यहाँ पर देखिए लिंक आधार का यहाँ पर ऑप्शन आ जाता है, देख सकते हैं। तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है, देख सकते हैं। फिर से जो लिंक का जो पैन में आधार लिंक का जो प्रोसेस होता है फिर से आपको इसको प्रोसेस को फॉलो करना है। और अगर यदि तुरंत आपका जैसे पेमेंट अगर यदि फिर से आपको ड्यू बताता है तो आपको वेट करना है। तो यहाँ पर जो है आपको इस प्रकार से डाल देना है। फिर से यहाँ वैलिडेट में आपको यहाँ पर क्लिक करना है। तो वैलिडेट में जैसे क्लिक करते हैं देख सकते हैं payment details not found for this PAN. तो देखिए अभी जो है पेमेंट अपडेट यहाँ नहीं हुआ है तो आपको वेट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए फिर से कंटिन्यू टू प्रोसेस का यहाँ पर आ जाता है ऑप्शन। तो अभी जो है आपको नहीं करना है, आपको वेट कर लेना है। यहाँ पर पेमेंट आपका सक्सेसफुली दिखाने लगेगा। उसके बाद जो आगे का प्रोसेस आपको करना है तो आपको थोड़ा वेट कर लेना है। तुरंत आपका अभी जो है यहाँ पर अपडेट नहीं होता है, थोड़ा आपको इंतजार कर लेना है। उसके बाद जो है आपको प्रोसेस को फॉलो फिर से कर लेना है तो आपका जो है पैन आधार से लिंक हो जाएगा। यही प्रोसेस है। इसी प्रकार से आप जो है अपना पैन में आधार को लिंक कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद और इसी प्रकार वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। धन्यवाद।